हेलो, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम साथियों, मैं किशन लाल आप सभी का आपके अपने YouTube channel RJ Kishan education पर हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। जैसा कि आप सभी विद्यार्थियों को मैंने बताया था कि आज से हम रेगुलर स्पेशल आपकी प्रैक्टिस क्लासेस शुरू करें। एक महीने का हमारा टारगेट रहेगा, पूरा का पूरा कोर्स हम रिवीजन करने वाले हैं। तो बहुत ही शानदार सेशन शुरू होने जा रहे हैं। आज हम बात करने वाले हैं army special class होने वाली है, यानी रेगुलर आर्मी स्पेशल आपकी क्लास होगी। एक दिन जीके की होगी, एक जीएस की होगी और एक मैथ की होगी। प्रत्येक क्लास में हम 50-50 क्वेश्चनों का डिस्कस करने वाले हैं, यानी एक प्रैक्टिस क्रैश कोर्स की तरह हम पूरा का पूरा कोर्स एक बार आपको रिविजन करवाने जा रहे हैं। तो जितने भी विद्यार्थी हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं, एक बार इस सेशन को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों तक पहुंचा दीजिएगा, ताकि ज्यादा से ज्यादा विद्यार्थी हमारे इस लाइव सेशन का फायदा उठा पाए। चलिए बिना देरी के आज के सेशन की हम शुरुआत करने वाले हैं, जिनका भी पेपर 28 नवंबर या 30 जनवरी को होने वाला है। यानी हम बात कर लेते हैं एक्सपेक्टेड डेट आपका 28 नवंबर को पेपर हो सकता है, जो भी विद्यार्थी जिनका भी पहले का हो रखा है फिजिकल, और बाकी अभी जैसे रिलेशन भर्ती काफी चल रही है उनके 30 जनवरी के पेपर होने वाले हैं। तो सभी के बारे में ये शानदार क्लास होने वाली है और इन 50 प्रश्नों में आपको टारगेट लेके चलना है 42 प्लस का। देखते कौन कौन विद्यार्थी इस टारगेट को अचीव कर पाएंगे। बहुत ही शानदार सेशन होगा। और एक बात बता दूं, इन सेशन जो भी 50 प्रश्नों का सेशन होगा, जिनमें 45 क्वेश्चन तो जैसे पीछे के एग्जाम में पूछे गए होंगे और 5 क्वेश्चन नए होंगे, हो सकते हैं वो करंट जीके के हो या जो भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन बनते हैं वो सारे चर्चा करने वाले। तो 15-15 क्वेश्चनों का 3 सेट तो ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर का रहने वाला है जो पीछे पेपरों में पूछे गए हैं, और 5 क्वेश्चन आपके होने वाले हैं जो कि आपके मैं कहूंगा करंट जीके के भी हो सकते हैं या नए क्वेश्चन जो बनते हैं वो होने वाले। तो बहुत ही शानदार आज का सेशन होगा। चलिए बिना देर के आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। एक बार सभी विद्यार्थी इस क्लास को जितने भी आपके पास WhatsApp फेसबुक ग्रुप है अपने स्टेटस पर लगाकर एक बार सभी जगह शेयर कर दीजिएगा, ताकि ज्यादा से ज्यादा विद्यार्थी इस क्लास का फायदा उठा पाए। पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? यूएनओ के मुख्यालय की बात करें तो यूएनओ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क यानी हम बात कर लेते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका में है। तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर डी की तरफ जा रहे हैं उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। ज्यादा मैं व्याख्या नहीं करूंगा क्योंकि 50 क्वेश्चनों की संख्या मैंने बढ़ा दी है, तो इस कारण ज्यादा व्याख्या नहीं कर पाएंगे, थोड़ी थोड़ी व्याख्या करता जाऊंगा। और साथ साथ जो भी विद्यार्थी रेगुलर क्लास लेंगे अपना नोट्स तैयार कर लीजिएगा। रेगुलर जो प्रैक्टिस क्लास होगी एक एक क्वेश्चन आप वन लाइनर के रूप में कन्वर्ट करके लिखते जाइएगा। चलिए बिना देरी के अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर 2 आपके सामने आ चुका है। क्या दे रखा है? भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील की बात करें तो वो है वुलर झील। तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी की तरफ जा रहे हैं वुलर झील बिल्कुल उनका उत्तर सही है। और वुलर झील की बात करें कहाँ स्थित है तो जम्मू एंड कश्मीर में स्थित है। वुलर झील की बात करें कहाँ स्थित है तो जम्मू एंड कश्मीर में स्थित है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े।
अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं, तीन नंबर आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन नंबर तीन देर का है, चार मीनार कहाँ स्थित है? चार मीनार की बात कर लेते हैं, जल्दी से बताने की लाइव चैट में साथ साथ कोशिश करना आपको। तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर डी की तरफ जा रहे हैदराबाद, हैदराबाद की बात कर लेते हैं तो हैदराबाद में आपको पता होना चाहिए चार मीनार स्थित है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि आपके सामने लेते हैं चार नंबर। बहुत ही शानदार क्वेश्चन चार नंबर आपको दे रखा है। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली विश्व की प्रथम महिला कौन थी? विश्व की प्रथम महिला आपको बतानी है कि माउंट एवरेस्ट जो कि विश्व की सबसे ऊंची चोटी है, जो कि नेपाल में है, और नेपाल में माउंट एवरेस्ट को सागर माता कहते हैं। अब बात कर लेते हैं पहली महिला की बात करें विश्व की, तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर ए की तरफ जा रहे जुनको ताबेई, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। और पहले पुरुष की बात करें तो आपको पता होगा तेजिंग नोर्गे और कौन थे, एडमंड हिलेरी थे। पहले पुरुष की बात करें तो वो थे, यानी प्रथम व्यक्ति की बात करें तो आप याद रखिएगा तेजिंग नोर्गे और एडमंड हिलेरी थे। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट बनता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं, पांच नंबर आपके सामने आ चुका है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन आपको दे रखा है। पर्वतीय स्थल जो नैनीताल है, नैनीताल की बात करें यानी वो किस राज्य में स्थित है, नैनीताल की बात कर लेते हैं वो किस राज्य में स्थित है, तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी की तरफ जा रहे हैं उत्तराखंड, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। और उत्तराखंड की बात कर लेते हैं, राजधानी की बात करें तो देहरादून है। उत्तराखंड की राजधानी क्या है, देहरादून है। और एक क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट बनता है, उत्तराखंड राज्य पहले किस राज्य का भाग था, तो वो यूपी यानी उत्तर प्रदेश का भाग था। यदि मैं बात करूं कब अलग हुआ था, तो 9 नवंबर, याद रखिएगा ये क्वेश्चन भी पेपर में आने की संभावना रहेगी। 9 नवंबर 2000 में आपको पता है नए राज्य की हम बात कर लेते हैं, रचना हुई या बात कर लेते हैं विभाजित होकर नया राज्य कौन बना, 9 नवंबर 2000 में बन गया उत्तराखंड। ये सभी विद्यार्थियों को नोट कर लेना है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन और बात कर लेते हैं, छह नंबर आपके सामने आ चुका है, रवि दहिया का संबंध किससे है? क्वेश्चन आपको दे रखा है रवि दहिया का संबंध किससे है। देखते हैं कौन कौन विद्यार्थी सही जवाब दे पाएंगे। ये मैंने एक नया क्वेश्चन इंक्लूड किया है। मैंने कहा ना 45 क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर के पेपरों से होंगे और 5 क्वेश्चन आपके नए इंक्लूड करने वाले हैं, तो बहुत ही शानदार सेशन आपके होने वाले हैं। तो जितने भी विद्यार्थी लाइव है, एक बार पहला दिन है इसलिए सभी से कहना चाहूंगा एक बार शेयर कर दो। देखो शेयर और लाइक में बिल्कुल भी आपकी कंजूसी नहीं आनी चाहिए। बाकी क्लासों में कोई भी कमी हम नहीं रहने देंगे, कंटेंट में किसी भी तरह की कमी नहीं रहने देंगे, क्योंकि कंटेंट में किसी भी तरह का हम समझौता नहीं करेंगे, क्योंकि हमारा टारगेट रहता है जीके जीएस भले कुछ भी हो, प्रत्येक क्वेश्चन आपको हूबहू एग्जाम में देखने को मिले। तो बात कर लेते हैं रवि दहिया का संबंध किससे है। तो रवि दहिया की बात करें एक पहलवान है, तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी की तरफ जा रहे कुश्ती से संबंधित है, बिल्कुल उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि सात नंबर आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन आपको दे रखा है, भारत का सबसे बड़ा पोत कारखाना कहाँ स्थित है? यानी हम बात कर लेते हैं सबसे बड़े पोत कारखाने यानी शिपयार्ड की बात करें तो वो कहाँ है? तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी की तरफ जा रहे कोची, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। अब कई बार क्वेश्चन ऐसे भी आ जाता है कि कोची कहाँ है, तो आपको पता होगा केरल का एक शहर है। कोची की बात करें तो केरल का एक शहर है और केरल की साक्षरता दर सर्वाधिक है, यह भी सभी विद्यार्थियों को पता होना चाहिए। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि आठ नंबर आपके सामने आ चुका है। जनसंख्या, क्वेश्चन क्या दे रखा है, जनसंख्या के आधार पर भारत का सबसे बड़ा राज्य है। जनसंख्या के आधार पर भारत के सबसे बड़े राज्य की बात करें तो वो है उत्तर प्रदेश, यूपी। और यूपी की राजधानी याद रखिएगा लखनऊ है, जिसे नवाबों का शहर भी कहा जाता है। और क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़े राज्य की बात करें तो याद रखिएगा राजस्थान है। क्या है? राजस्थान है। और राजस्थान की राजधानी जयपुर है, जिसे पिंक सिटी यानी गुलाबी नगरी भी कहा जाता है। चलिए दोस्तों मध्य प्रदेश की बात कर लेते हैं, सोया प्रदेश कहा जाता है और मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं, नौ नंबर आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन आपको दे रखा है, जैन धर्म की स्थापना किसने की थी? बहुत ही शानदार क्वेश्चन दे रखा है और ये क्वेश्चन हूबहू एग्जाम में पूछा गया, तो इसलिए मैं बहुत ही शानदार यहां से हम चर्चा करने वाले। यदि मैं बात करें जैन धर्म की स्थापना किसने की, यानी प्रथम तीर्थकर की बात करें जैन धर्म के, तो आपको पता होगा प्रथम थे ऋषभदेव। कौन थे? ऋषभदेव थे। अब ऋषभदेव ऑप्शन में नहीं दिया, ऋषभदेव मैं लिख देता हूं आपके लिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। ऋषभदेव ये क्या थे? जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर थे। तो स्थापना तो इनकी माननी चाहिए हमें ऋषभदेव, या इनका दूसरा नाम याद रखिएगा आदिनाथ भी कहते हैं। क्या कहते हैं? आदिनाथ कहते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही शानदार है, सभी विद्यार्थी नोट लगा कर लिख लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट बनेगा और एग्जाम में ऐसा पूछा गया है तो आपको पता है जैन धर्म के संस्थापक माने किसे जाते हैं? महावीर स्वामी को माने जाते हैं, जो कि अंतिम तीर्थकर यानी चौबीसवें तीर्थकर थे। याद रखिएगा चौबीसवें तीर्थकर कौन थे, ये कई बार पेपरों में आ चुका है। तो जैन धर्म के संस्थापक किन्हें माना जाता है? महावीर स्वामी को माना जाता है। लेकिन वास्तविक संस्थापक कौन थे? ऋषभदेव यानी आदिनाथ थे, जो प्रथम तीर्थकर थे। याद रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जब आपको ऑप्शन में नहीं मिले संस्थापक, यदि मैं बात करूं वास्तविक संस्थापक तो वो कौन थे? आदिनाथ थे। लेकिन एग्जाम में इस तरह का कई बार क्वेश्चन आ जाता है तो आपको ऑप्शन के अनुसार भी करना पड़ता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि दस नंबर आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन आपको दे रखा है, हमारे संविधान में कितने मौलिक अधिकार है। इसका मतलब हमारे संविधान में वर्तमान में कितने मौलिक अधिकार है। तो वर्तमान में मौलिक अधिकार की बात करें तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर एक की तरफ जा रहे हैं छह, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। और मूल संविधान में कितने मौलिक अधिकार थे, क्वेश्चन ऐसे आ जाता है कई बार, मूल संविधान में क्वेश्चन ऐसे आ जाए मूल मौलिक अधिकार कितने थे, मूल संविधान में कितने मौलिक अधिकार थे, तब आपको सात करना पड़ता है, क्योंकि आपको पता है वर्तमान में एक मौलिक अधिकार जो संपत्ति का मौलिक अधिकार था उसको कानूनी अधिकार बना दिया गया है। और जल्दी से सभी विद्यार्थियों का कमेंट आना चाहिए, कौन से संविधान संशोधन के तहत हम बात कर लेते हैं संपत्ति के अधिकार को कानूनी अधिकार बनाया गया, तो ये बनाया गया था चौवालीसवां संविधान संशोधन के तहत, यानी चौवालीसवां संविधान संशोधन। सभी विद्यार्थी नोट कीजिएगा, चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत। और चौवालीसवें संविधान संशोधन की बात करें कब हुआ, तो उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ। कब हुआ? उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ। कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है कि चौवालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ, उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ, जिसके तहत संविधान में जो मौलिक अधिकार कौन सा था, संपत्ति का, उसको कानूनी अधिकार बना दिया गया। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन और बात कर लेते हैं जो कि ग्यारह नंबर आपके सामने आ चुका है। सिख धर्म के क्वेश्चन आपको दे रखा है, सिख धर्म के संस्थापक एवं प्रथम गुरु कौन थे? सिख धर्म के प्रथम गुरु आपको बताना है जो संस्थापक है, बिल्कुल जल्दी से बताने की कोशिश करेगा। बहुत ही शानदार क्वेश्चन आपको दे रखा है, तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर डी की तरफ जा रहे गुरु नानक देव, बिल्कुल उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। और सिख धर्म के यदि मैं बात करूं, अंतिम हम बात कर लेते गुरु की बात करें तो दसवें गुरु की बात करें, याद रखिएगा अंतिम दस गुरु हुए थे। पहले बात कर लेते सिख धर्म में कितने गुरु हुए थे, दस गुरु हुए थे। उनमें अंतिम गुरु की बात करें तो याद रखिएगा गुरु गोविंद सिंह थे। कौन थे? गुरु गोविंद सिंह थे। और प्रथम की बात करें तो गुरु नानक देव थे, जिन्हें संस्थापक भी माना जाता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन और बात कर लेते हैं जो कि बारह नंबर आपके सामने आ चुका है। अर्थशास्त्र नामक पुस्तक के लेखक कौन है? मैं पुस्तक की बात कर रहा हूं, यानी अर्थशास्त्र नामक जो पुस्तक है वो किसके द्वारा लिखी गई है, तो ये बात कर लेते हैं कौटिल्य, विष्णुगुप्त या चाणक्य कह सकते हैं, एक ही नाम है, याद रखिएगा कौटिल्य, विष्णुगुप्त या चाणक्य, यानी बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर सी की तरफ जा रहे हैं उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। और जल्दी से सभी स्टूडेंट एक बार कॉमेंट करके बता दो अर्थशास्त्र के लेखक कौन है, यानी अर्थशास्त्र के लेखक कौन है, ये जल्दी से सभी का कमेंट बॉक्स में जवाब आना चाहिए। कल्याण की बात कर लेते हैं, राजतरंगिणी पुस्तक लिखी गई है जिसमें कश्मीर के इतिहास से संबंधित वर्णन मिलता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि तेरह नंबर आपके सामने आ चुका है। काजीरंगा नेशनल पार्क, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको दे रखा है। काजीरंगा नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? तो काजीरंगा आपको पता होगा एक सींग वाले गेंडे के लिए जाने जाने वाला राष्ट्रीय उद्यान है, वो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी की तरफ जा रहे हैं असम, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि चौदह नंबर आपके सामने आ चुका है। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? क्वेश्चन आपको दे रखा है हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, और ऑप्शन आप देखोगे तो एकदम आराम से बता पाओगे। चौबीस हम बात सॉरी चौदह सितंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी की तरफ जा रहे हैं चौदह सितंबर, उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। और विश्व हिंदी दिवस की बात करें, अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस की बात करें तो वो दस जनवरी को मनाया जाता है। यह तो हो गया राष्ट्रीय, ये तो हो गया राष्ट्रीय, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राष्ट्रीय हिंदी दिवस की बात करें तब तो आपका ये होगा।
अब बात कर लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय यानी विश्व हिंदी दिवस की बात करें तो यह भी सभी विद्यार्थी नोट कर लो। विश्व हिंदी दिवस की बात करें या अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस की बात करें तो 10 जनवरी को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 10 जनवरी को मनाया जाता है। यह क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट बनता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन और बात कर लेते हैं जो कि 15 नंबर आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन दे रखा है आईएसआई। क्वेश्चन आपको दे रखा है आईएसआई किस देश की एक गुप्तचर संस्थान है, ये बात कर लेते हैं। ये तो आप सबको पता होगा पाकिस्तान की है, तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर डी की तरफ जा रहे हैं पाकिस्तान, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। अब बात कर लेते हैं इसका फुल फॉर्म क्या है। आईएसआई का फुल फॉर्म है इंटर सर्विस इंटेलिजेंस। क्या है? इंटर सर्विस इंटेलिजेंस है। याद रखिएगा इसका फुल फॉर्म आप सभी विद्यार्थी नोट कीजिएगा, इंटर सर्विस इंटेलिजेंस होता है। और एक आईएसआई होता है जो आपको पता है, यदि मैं बात करूं भारत में तो आपको पता होगा इंडियन स्टैंडर्ड हम बात कर लेते हैं इंस्टीट्यूट जो हम बात कर लेते हैं, एक शुद्धता का प्रतीक भी होता है आईएसआई, जो कि भारत के लिए माने तो, और पाकिस्तान की ये क्या एक गुप्तचर शाखा है। ये सभी विद्यार्थियों को नोट कर लेना, संस्थान है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि 16 नंबर आपके सामने आ चुका है। भारत के सशस्त्र सेना का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? तीनों सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर, सर्वोच्च सेनापति की बात करें तो वो होता है राष्ट्रपति। कौन होता है? भारत का राष्ट्रपति वर्तमान में रामनाथ कोविंद है। कौन है? रामनाथ कोविंद है। तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर किसकी तरफ जा रहे हैं, ए की तरफ जा रहे हैं, उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। और वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष की बात करें तो ओम बिरला है, और प्रथम लोकसभा अध्यक्ष की बात करें तो जीवी मावलकर थे। ये सभी विद्यार्थियों को नोट कर लेना, यानी गणेश वासुदेव मावलकर थे प्रथम लोकसभा अध्यक्ष की बात करें, कई बार पेपरों में पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन और बात कर लेते हैं। सत्रह नंबर आपके सामने आ चुका है। फुटबॉल विश्व कप कितने वर्षों के अंतराल में होता है? यानी फुटबॉल विश्व कप होता है वो कितने सालों के बाद होता है? तो प्रत्येक चार साल के बाद आपको पता होगा फुटबॉल विश्व कप होता है। तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर डी की तरफ जा रहे उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि अठारह नंबर आपके सामने आ चुका है। गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? जल्दी से बताने की कोशिश करिएगा। तो गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश की बात करें तो वो दिया था सारनाथ में। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी की तरफ जा रहे बिल्कुल उनका उत्तर सही है। और गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई? तो बोध गया में हुई। ज्ञान की प्राप्ति गौतम बुद्ध को कहाँ हुई? बोध गया में हुई। यह भी सभी विद्यार्थियों को नोट कर लेना है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं। 19 नंबर आपके सामने आ चुका है। ये सारे के सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के पेपरों में पूछे गए, काफी सारे मैंने क्वेश्चन पेपर आपको पता है मेरे पास सारे के सारे पीछे के क्वेश्चन पेपर है, तो उन्हीं के अनुसार पूरा का पूरा रिवीजन हम करवाने की जो सीरीज हमने, जो एक मुहिम हमने शुरू की है, तो इस मुहिम को हर एक विद्यार्थी जो भावी फौजी बनना चाहता है, जिनका भी आगामी पेपर होने वाला है, उन सब के साथ ये वीडियो शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपको पता है मेहनत करते हैं अंतिम दिनों में जब पेपर एकदम पास में आ जाता है, आपको पता है लगभग एक महीने के बाद आपका पेपर है, तो पेपर की खोपड़ी में हम छेद करने वाले, पेपर को जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, ये हमारा टारगेट रहता है। और स्पेशल क्लास जोश और जुनून के साथ होती है अंतिम दिनों में, और अंतिम दिनों की रणनीति आपको पता है एग्जाम में सफलता की तरफ हमें बढ़ाती है। तो बिल्कुल आप जल्दी से बताने की कोशिश करिएगा, सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है। अब कई सारे विद्यार्थी कंफ्यूज होंगे, सर जनसंख्या के आधार पर बात करें या क्षेत्रफल। अब छोटे बड़े की बात करें इसका मतलब क्षेत्रफल के आधार पर ही होगा, क्योंकि जनसंख्या तो आपको पता ही अगले ने लिखा थोड़ी जनसंख्या के आधार पर, तो डायरेक्ट अगला लिखे कि सबसे बड़ा देश की बात करें या सबसे हम बात कर लेते हैं बड़ा जो भी महाद्वीप की बात करें तो इसका मतलब क्षेत्रफल की बात करें, तो जल्दी से बताने की कोशिश करेगा, यानी क्षेत्रफल के आधार पर सबसे छोटा महाद्वीप की बात करें तो वो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर एक की तरफ जा रहे हैं ऑस्ट्रेलिया, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। और जनसंख्या के आधार पर बात करें तो अंटार्कटिका है, बिल्कुल जनसंख्या के आधार पर बात करें तो अंटार्कटिका है, यह भी सभी विद्यार्थियों को नोट कर लेना है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि 20 नंबर आपके सामने आ चुका है, बहुत ही ज्यादा बार रिपीट होने वाला क्वेश्चन है। उन्नीस सौ चौरानवे में दक्षिण अफ्रीका के पहले श्याम वर्ण के राष्ट्रपति बनने वाले व्यक्ति कौन थे? कई बार तो क्वेश्चन ऐसे आ जाता है, नेल्सन मंडेला कब हम बात कर लेते हैं दक्षिण अफ्रीका के पहले श्याम वर्ण के राष्ट्रपति बने, तो बिल्कुल उन्नीस सौ चौरानवे में बने। तो ये दोनों क्वेश्चन आपको ध्यान रखना, कब बने ये भी याद रखना उन्नीस सौ चौरानवे में, और कौन बने, नेल्सन मंडेला बने, बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी की तरफ जा रहे हैं उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि 21 नंबर आपके सामने आ चुका है। टोक्यो ओलंपिक, टोक्यो ओलंपिक जो 2020 का था वह तो 2021 में था। भारत की तरफ से कोई भी पदक जीतने वाला प्रथम खिलाड़ी कौन था? यहां कई सारे विद्यार्थी क्या होने वाले, अभी कंफ्यूज होने वाले। देखो कंफ्यूज नहीं होना, मैं क्वेश्चन ध्यान से पढ़ेगा। टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत की तरफ से कोई भी पदक, इसका मतलब पदक कोई सा भी जीते लेकिन प्रथम पदक जीतने वाला, ये मैंने करंट जीके का एक क्वेश्चन इंक्लूड किया। मैंने कहा ना पांच क्वेश्चन आपके जो अलग क्वेश्चन होंगे मैं साथ साथ बताता जाऊंगा। जो पीछे के एग्जाम में पांच क्वेश्चन नहीं पूछे गए वो नए क्वेश्चन बन रहे हैं, उन्हीं पे हम चर्चा करने वाले। तो वो थे कौन? मीराबाई चानू। कौन थी? मीराबाई चानू थी। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी की तरफ जा रहे। कई सारे विद्यार्थी नीरज चोपड़ा कर देंगे, नीरज चोपड़ा ने बात कर लेते, आपको पता होगा टोक्यो ओलंपिक 2020 में स्वर्ण पदक जीता, स्वर्ण पदक जीता, ये सभी विद्यार्थी नोट कीजिएगा, स्वर्ण पदक जीता था। और आपको पता होगा जेवलिन थ्रो में जीता था। किस में जीता था? जेवलिन थ्रो यानी भाला फेंक प्रतियोगिता में जीता था। और यदि बात करें प्रथम पदक, इसका मतलब कोई सा भी पदक जीते लेकिन टोक्यो ओलंपिक में पदक की शुरुआत करने वाले की बात करें, समझ गए ना क्वेश्चन का मतलब क्या है, यानी टोक्यो ओलंपिक जो 2020 का हुआ था उसमें बात कर लेते, यानी भारत की तरफ से सबसे पहले खाता किसने खोला था यानी पदक के क्षेत्र में, तो बिल्कुल हम बात कर लेते हैं मीराबाई चानू ने। और कौन सा पदक जीता था? सिल्वर मेडल, यानी हम बात कर लेते हैं स्वर्ण पद, यानी सॉरी हम बात कर लेते हैं सिल्वर मेडल की मतलब हो गया यानी जो चांदी का पदक होता है वो जीता था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी विद्यार्थी नोट कर लीजिएगा। सिल्वर मेडल जीता था, कौन सा जीता था? सिल्वर मेडल जीता था। और नीरज चोपड़ा की बात करें स्वर्ण पदक यानी गोल्ड मेडल जीता था। ये सभी विद्यार्थियों को नोट कर लेना, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। और मीराबाई चानू का संबंध किससे है ये भी पेपर में आ चुका आ सकता है, तो भारोत्तोलन से है। किससे? भारोत्तोलन से संबंधित है, यह सभी विद्यार्थी नोट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं, बाईस नंबर आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन क्या दे रखा है, निम्नलिखित में से ब्राजील की राजधानी कौन सी है? ब्राजील की राजधानी की बात करें तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर डी की तरफ जा रहे ब्रासीलिया या ब्राजीलिया भी कह सकते हैं, तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर डी की तरफ जा रहे बिल्कुल उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। ब्राजील की बात कर लेते हैं, विश्व में कॉफी उत्पादन में प्रथम की बात करें तो सभी विद्यार्थी नोट कर सकते हैं कौन है, ब्राजील है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि तेईस नंबर आपके सामने आ चुका है। ये क्वेश्चन भी आर्मी के पेपर में पूछा गया क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला भारत का पहला पोर्टल पैरा स्पोर्ट्स के लिए समर्पित है? ये क्वेश्चन आपको पता है पीछे के जो पेपर हुए थे उनमें पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। तो एक बार सभी विद्यार्थी इसका लाइव चैट में जवाब देने की कोशिश करेगा। देखते हैं कौन कौन विद्यार्थी इस क्वेश्चन का सही जवाब दे पाएंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी की तरफ जा रहे हैं the nation sprite dot com, याद रखिएगा ये वेबसाइट अब की बार पेपर में दोबारा भी रिपीट हो सकता है, क्योंकि आर्मी के पेपर में या तो पीछे के क्वेश्चन रिपीट होते हैं या उससे संबंधित एक्सपेक्टेड क्वेश्चन बनते हैं वो सारे पूछे जाते हैं। तो उसी के अनुसार हमने पूरा टारगेट लेके ये डिजाइन क्लासों की कर रखी है ताकि हर एक क्वेश्चन आपको पता है हर एक हमारी क्लास से पढ़े। तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी की तरफ जा रहे हैं उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि चौबीस नंबर आपके सामने आ चुका है। जल्दी से सभी विद्यार्थी क्वेश्चन नंबर चौबीस का जवाब देने की कोशिश करेगा। क्या दे रखा है, डेविस कप किससे संबंधित है? अब डेविस कप सबने रट रखा है कि किससे संबंधित है, टेनिस से संबंधित है, लेकिन ऑप्शन में दोनों ऑप्शन दे दिए थे, पीछे एग्जाम में पूछा गया था, टेबल टेनिस भी दे दिया और लॉन टेनिस भी दे दिया। तो याद रखिएगा डेविस कप की बात करें तो ये लॉन टेनिस से संबंधित है। किससे संबंधित है? लॉन टेनिस से संबंधित है। तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर किसकी तरफ जा रहे हैं, डी की तरफ जा रहे हैं, उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं, पच्चीस नंबर आपके सामने आ चुका है। विश्व में कुत्तों की सबसे छोटी प्रजाति कौन सी है? विश्व में कुत्तों की सबसे छोटी प्रजाति कौन सी है? यह क्वेश्चन भी पीछे के पेपर में पूछा गया, जो आपको पता है नवंबर में पेपर हुआ था, ये कई बार दोबारा भी रिपीट हुआ था अट्ठाईस मार्च वालों में भी। तो आपको पता होगा कुत्तों की सबसे छोटी प्रजाति की बात करें तो चिहुआहुआ है। कौन है? चिहुआहुआ है। तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी की तरफ जा रहे हैं उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि छब्बीस नंबर आपके सामने आ चुका है। उस्ताद मशहूर, हम बात कर लेते हैं उस्ताद मशहूर की बात करें किस मुगल सम्राट के राज्य में मशहूर चित्रकार थे? यानी हम बात कर लेते हैं उस्ताद मशहूर की बात करें यानी वो किसके शासनकाल में थे, किसके समकालीन थे, यानी किसके शासन दरबारी हम बात कर लेते हैं चित्रकार थे। तो बिल्कुल जल्दी से बताने की कोशिश करेगा। तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर ए की तरफ जा रहे हैं जहांगीर, बिल्कुल उन विद्यार्थियों का जवाब सही है।
चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन और बात कर लेते हैं जो कि आपके सामने लेते हैं 27 नंबर। सभी विद्यार्थी कॉपी और पेन साथ रखिएगा, एक एक क्वेश्चन को आप वन लाइनर के रूप में कन्वर्ट करके लिखते जाइएगा, क्योंकि जब आपके एग्जाम के 2 या 3 दिन रहेंगे तो एक बार इन सभी क्वेश्चन जो भी हमारे क्रैश प्रैक्टिस कोर्स होगा उसको एक बार रिवीजन करके जाना है, ताकि हर एक क्वेश्चन आप सही कर पाओ। अगला क्वेश्चन नंबर 27 है, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? सर्वप्रथम किसने दिया था इंकलाब जिंदाबाद का नारा? तो ये दिया था भगत सिंह ने। तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर ए की तरफ जा रहे हैं भगत सिंह, बिल्कुल उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन और बात कर लेते हैं। 28 नंबर आपके सामने आ चुका है, अजंता और एलोरा की गुफाएं कहाँ है? अजंता और एलोरा की गुफा की बात करें तो ये औरंगाबाद, और औरंगाबाद की बात करें तो ये कहाँ है? महाराष्ट्र में है। तो बिल्कुल जो विद्यार्थी ऑप्शन नंबर ए की तरफ जा रहे हैं महाराष्ट्र, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। और याद रखिएगा औरंगाबाद कहाँ है भाई? औरंगाबाद में। तो औरंगाबाद कहाँ है? महाराष्ट्र में। ये सभी विद्यार्थियों को नोट कर लेना, बहुत ही शानदार क्वेश्चन आपको दे रखा था। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि 29 नंबर आपके सामने आ चुका है। भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर बना है? भाखड़ा नांगल बांध की बात कर लेते हैं, बहुत ही प्रसिद्ध बांध है, तो ये बना है सतलज नदी पर। किस नदी पर बना है? सतलुज नदी पर बना है। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी की तरफ जा रहे हैं उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि 30 नंबर आपके सामने आ चुका है। निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में रेलवे स्टेशन नहीं है? रेलवे स्टेशन नहीं है, ये क्वेश्चन भी पीछे पेपर में पूछा गया था। तो ये कौन सा राज्य है जिसमें बात कर लेते कोई भी रेलवे स्टेशन नहीं है? तो वो है सिक्किम। कौन है? सिक्किम है। तो बिल्कुल जो विद्यार्थी ऑप्शन नंबर सी की तरफ जा रहे, और याद रखिएगा जनसंख्या सबसे कम की बात करें तो वो भी कहाँ की है? सिक्किम की है। जनसंख्या के आधार पर भारत का सबसे छोटा राज्य की बात करें तो वो कौन है? सिक्किम है। ये भी सभी विद्यार्थियों को नोट कर लेना है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि 31 नंबर आपके सामने आ चुका है। बाबर सर्वप्रथम। अब इस विद्यार्थी कई सारे इसमें कंफ्यूज होंगे तो एक एक कंफ्यूज में दूर करते हुए आपको चलूंगा। बाबर सर्वप्रथम भारत, बाबर सर्वप्रथम भारत में पश्चिम के रास्ते कहां से आया था? अब बात कर लेते हैं, कई सारे विद्यार्थी सोचेंगे सर पंजाब करे या सिंध करे, क्या करना पड़ेगा? तो ध्यान रखिएगा विद्यार्थी, यहां मैं आपको बता देता हूं, यदि बात करें पहले सर्वप्रथम यानी उस वक्त क्या था, भारत और पाक क्या था, एक था, भारत और पाक एक था। इसका मतलब बाबर सर्वप्रथम भारत में पश्चिम के रास्ते सिंध से भारत आया था। ऑप्शन नंबर आपका बी करना पड़ेगा। यदि वर्तमान में बात करें, यानी अब वर्तमान में वो भूमि कौन सी है जो भारत में स्थित है, तो वर्तमान में पंजाब है। वर्तमान में पंजाब, ये सिंध तो आपको पता है पाकिस्तान के अंदर चला गया, तो इसका मतलब वर्तमान में कंडीशन की बात करें तो तब पंजाब करना पड़ेगा। और पंजाब को पांच नदियों की भूमि भी कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन के अनुसार आपका जवाब होगा सिंध। क्या होगा भी? सिंध होगा, क्योंकि उस वक्त आपको पता है सर्वप्रथम बाबर भारत आया था, तो उस वक्त पाकिस्तान और भारत अलग अलग नहीं थे, साथ थे। इसका मतलब हम क्या करना पड़ेगा, सिंध ही करना पड़ेगा। वर्तमान में सिंध कहां है भाई?
सिंध वर्तमान में पाकिस्तान में है, लेकिन उस वक्त तो भारत के साथ ही था ना। इसका मतलब ऑप्शन नंबर आपका बी राइट होगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि बत्तीस नंबर आपके सामने आ चुका है। क्या दे रखा है? पारुपल्ली कश्यप किस खेल से संबंधित है? पारुपल्ली कश्यप किस खेल से संबंधित है, किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो जल्दी से बताने की कोशिश करेगा। ये क्वेश्चन मैंने एक नया लिए ताकि हर एक विद्यार्थी नए क्वेश्चन भी आपको देखने को मिले। ये क्वेश्चन एग्जाम में आने की बहुत ही ज्यादा संभावना है, क्योंकि ये विश्वविख्यात भारत के क्या एक खिलाड़ी है जो बैडमिंटन खिलाड़ी है। तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर किसकी तरफ जा रहे हैं, बी की तरफ जा रहे हैं, बैडमिंटन खिलाड़ी। बिल्कुल उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि आपके सामने आ चुका है तैंतीस नंबर। क्वेश्चन आपको दे रखा है, शरीर का रक्तचाप मापने का यंत्र कौन सा है? ये क्वेश्चन है तो साइंस का, लेकिन पीछे एक पेपर में ये जीके के अंदर पूछा गया था, यानी जीके के पार्ट में कई बार साइंस का क्वेश्चन आ जाता है और कई बार साइंस के पार्ट में एक जीके का क्वेश्चन दे देता है। तो वो तो आपको पता है साइंस और जीके में कई क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो दे दिए जाते हैं। तो शरीर का रक्तचाप मापने का यंत्र कौन सा है? तो वो आपको पता होगा, बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर डी की तरफ जा रहे हैं, स्पाइनोमेनोमीटर की बात कर लेते हैं। तो ये उपकरण आपको पता है मानव शरीर में रक्तचाप मापने के लिए काम में दिया जाता है। और मानव शरीर का सामान्य रक्तदाब की बात करें तो आपको पता होगा, जल्दी से कमेंट करके बता दो मानव शरीर का सामान्य रक्तचाप कितना होता है। देखते भी कौन कौन विद्यार्थी कमेंट करके बता पाएंगे। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन और बात कर लेते हैं। चौंतीस नंबर आपके सामने आ चुका है, मार्क्सवाद का मुख्य समर्थक किसे माना जाता है? मार्क्सवाद का मुख्य समर्थक की बात करें तो कार्ल मार्क्स को माना जाता है। किसको माना जाता है? कार्ल मार्क्स को माना जाता है। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर सी की तरफ जा रहे उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन और बात कर लेते हैं। पैंतीस नंबर आपके सामने आ चुका है, हिमाचल प्रदेश की राजधानी कौन सी है? तो ऑप्शन के अनुसार आपको करना है। हिमाचल प्रदेश की राजधानी की बात करें तो वो है शिमला। और ये कब होती है ये आपको पता है, ये ग्रीष्मकाल में होती है। कब होती है नोट कर लो सभी विद्यार्थी, ये ग्रीष्मकालीन राजधानी है। कौन सी? ग्रीष्मकालीन यानी गर्मियों में होती है। और शीतकालीन की बात करें तो धर्मशाला, याद रखिएगा, जल्दी से कमेंट करके बता दो। शीतकालीन की बात करें तो धर्मशाला है। ये क्वेश्चन भी पेपर में आ सकता है, धर्मशाला। तो आपके ऑप्शन में एक ही देर का था, बाकी एकदम आराम से कर सकते थे। आपको कई ग्रीष्मकालीन कौन सी है तो शिमला करना है, और शीतकालीन की बात करें तो धर्मशाला करना है। ये सभी विद्यार्थी नोट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन और बात कर लेते हैं। छत्तीस नंबर आपके सामने आ चुका है, पानीपत की तीसरी लड़ाई। पहला क्वेश्चन तो दिमाग में यही आना चाहिए कि पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुई थी? तो ये हुई थी सत्रह सौ इकसठ में। कब हुई थी? सत्रह सौ इकसठ में हुई थी, बिल्कुल आपको पता होना चाहिए। अब बात कर लेते किन के बीच हुई थी, जल्दी से बताएगा।
आपको पता होगा, यानी तीसरी लड़ाई में मराठा किसके द्वारा परास्त हुए थे? तो मराठा आपको पता किसके, अहमद शाह अब्दाली के द्वारा। तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी की तरफ जा रहे हैं अहमद शाह अब्दाली, बिल्कुल उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। आपको पता होगा इसमें बात कर लेते हैं मराठाओं की क्या हुई थी, हार हुई थी। और यदि मैं बात करूं जीत किसकी हुई थी तो आपको पता होगा अहमद शाह अब्दाली की हुई थी। तो आपको यही तो क्वेश्चन दे रखा है, मराठा वो किसके द्वारा परास्त, परास्त का मतलब हो गया हारे थे, मराठाओं की हार हुई थी और अहमद शाह अब्दाली क्या हुए थे, जीते थे। ये सभी विद्यार्थियों को नोट कर लेना है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन और बात कर लेते हैं। सैंतीस नंबर आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन दे रखा है, स्वराज्य मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, ये नारा, ये शब्द किसने कहा था? जल्दी से बताने की कोशिश करेगा। तो ये कहा था बाल गंगाधर तिलक ने। किसने कहा था? बाल गंगाधर तिलक ने कहा था। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर ए की तरफ जा रहे उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन और बात कर लेते हैं जो कि अड़तीस नंबर आपके सामने आ चुका है। पवित्र ग्रंथ गीता, पवित्र ग्रंथ गीता किसके द्वारा लिखी गई है? अब कई सारे विद्यार्थी सोचेंगे कि गीता कृष्ण के द्वारा लिखी गई है, बिल्कुल उन विद्यार्थियों का जवाब क्या होगा, भी गलत होगा। गीता आपको पता होगा महाभारत का क्या है, एक अंग है। गीता की बात कर लेते हैं, एक महाभारत का क्या है, अंग है। इसका मतलब महाभारत की रचना जिन्होंने की थी, गीता की रचना भी उन्होंने की थी। तो जल्दी से बताएगा, देखते भाई, तो वेद व्यास जी, बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी की तरफ जा रहे हैं उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन था, याद रखिएगा। गीता का आपको पूछे तो महाभारत का एक है, गीता एक अंग है, इसका मतलब इसकी रचना वेद व्यास जी ने की थी। याद रखिएगा, कृष्ण आपको नहीं करना है, कृष्ण ने तो आपको बताया अर्जुन के समक्ष गीता का हम बात कर लेते हैं अध्ययन किया था। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन और बात कर लेते हैं जो कि उनचालीस नंबर आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन आपको दे रखा है, भारत, पाकिस्तान और श्रीलंका के अलावा वह कौन सा ऐसा देश है जिसकी मुद्रा भी क्या है, रुपया, जिसकी मुद्रा भी रुपया है। आपको पता है भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका की मुद्रा क्या है, रुपया है। और उसी प्रकार ऐसा कौन सा और देश हो आपको ऑप्शन में दिखाई दे रहा है जिसकी मुद्रा भी आपकी क्या करनी है, रुपया है। तो जल्दी से बताने की कोशिश करेगा, नेपाल की है, बिल्कुल नेपाल की जो ऑप्शन नंबर सी की तरफ जा रहे हैं उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। और यदि बांग्लादेश की मुद्रा की बात करें तो टक्का है, बांग्लादेश की क्या टक्का है। अब बात कर लेते हैं नेपाल की राजधानी की बात करें तो याद रखिएगा नेपाल की राजधानी काठमांडू है। क्या है, नेपाल की राजधानी काठमांडू है, ये सभी विद्यार्थियों को नोट कर लेना है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं, चालीस नंबर आपके सामने आ चुका है। प्रसिद्ध गीत, गीत का नाम आपको दे रखा है सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा की रचना किसने की है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन आपको दे रखा है। तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर सी की तरफ जा रहे हैं मोहम्मद इकबाल, उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। जयदेव की बात कर लेते हैं तो गीत हम बात कर लेते हैं गोविंद, गीत गोविंद की रचना किसने की है? तो जयदेव ने की है। सभी विद्यार्थियों को नोट कर लेना है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन और बात कर लेते हैं, इकतालीस नंबर आपके सामने आ चुका है। क्या दे रखा है, भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना यानी मुगल साम्राज्य की नींव किसने रखी थी? जल्दी से बताने की कोशिश करेगा।
तो वो रखी थी बाबर ने। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर ए की तरफ जा रहे बाबर, बिल्कुल उनका उत्तर सही है। और अंतिम मुगल सम्राट की बात कर लेते हैं तो बहादुर शाह जफर थे, ये भी सभी विद्यार्थी नोट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन और बात कर लेते हैं जो कि बयालीस नंबर आपके सामने आ चुका है। सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? सूर्य मंदिर की बात कर लेते हैं तो ये कोणार्क में है। कहाँ है? कोणार्क में। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर डी की तरफ जा रहे हैं। और कोणार्क की बात कर लेते हैं कौन से राज्य में, तो याद रखिएगा कई बार क्वेश्चन ऐसे भी आ जाता है, सूर्य मंदिर कौन से राज्य में, तो ओडिशा में है। कौन से राज्य में? ओडिशा में है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि तैंतालीस नंबर आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन दे रखा है भारतीय राज्यों के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो आपको सीधा सा क्वेश्चन यही पूछा कि राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है, तो राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर बी की तरफ जा रहे हैं राष्ट्रपति, उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। चलिए दोस्तों, और राज्यपाल और राष्ट्रपति दोनों की बात कर लेते हैं। उम्र सीमा की बात करें तो पैंतीस वर्ष होती है, यानी न्यूनतम उम्र की बात करें तो कितनी होती है? पैंतीस वर्ष होती है राज्यपाल या राष्ट्रपति नियुक्त होने के लिए। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं, चौवालीस नंबर आपके सामने आ चुका है। यह क्वेश्चन मैंने नया इंक्लूड किया है। नीति आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष कौन है? अध्यक्ष की बात करें तब तो आपका पता है प्रधानमंत्री होते हैं, नरेंद्र मोदी है। आपको पता होगा नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं, प्रधानमंत्री होते हैं। और आपको क्वेश्चन मैंने पूछ लिया उपाध्यक्ष कौन है, वर्तमान उपाध्यक्ष आपको बताना है। देखते कौन कौन विद्यार्थी इसका सही जवाब दे पाएंगे। तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर किसकी तरफ जा रहे हैं, जो ऑप्शन नंबर बी की तरफ जा रहे हैं राजीव कुमार, उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। नोट कीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में पूछे जाने की बहुत ही ज्यादा संभावना रहेगी। ये एक हम करंट जीके का क्वेश्चन भी मान सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन नंबर बात कर लेते हैं जो कि पैंतालीस नंबर आपके सामने आ चुका है। रामायण ग्रंथ किसने लिखा है? रामायण ग्रंथ की बात कर लेते हैं, किसने लिखा है, जल्दी से बताने की कोशिश करेगा। तो ये लिखा है वाल्मीकि जी ने। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर डी की तरफ जा रहे हैं उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। वेद व्यास जी ने मैंने अभी बताया था महाभारत की रचना की थी। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन और बात कर लेते हैं जो कि छियालीस नंबर आपके सामने आ चुका है। भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय विज्ञान संस्थान की बात कर लेते हैं तो जल्दी से बताने की कोशिश करेगा, बेंगलुरु में। बेंगलुरु किस राज्य में, जल्दी से कमेंट करके बता दो, बेंगलुरु में। तो बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर सी की तरफ जा रहे हैं उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। और जितने भी विद्यार्थी हमारे साथ लाइव, एक बार सभी विद्यार्थियों में आग्रह करूंगा क्लास को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। हर एक युवा जो इंडियन आर्मी की तैयारी करे यानी भावी फौजी बनना चाहता है उन विद्यार्थी के साथ ये क्लास जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि बिल्कुल ही शानदार कंटेंट, हम ऑथेंटिक कंटेंट आपको प्रोवाइड करेंगे जो एग्जाम में शत प्रतिशत आने की संभावना होगी। एकदम हम प्रीवियस ईयर के पेपर को भी इंक्लूड करेंगे और साथ में नए क्वेश्चन भी इंक्लूड करेंगे। तो जितने भी विद्यार्थी लाइव है, जिन्होंने भी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लो, क्योंकि अब एक महीने के अंदर हम क्या करने वाले हैं, धुआं धुआं करने वाले हैं, पूरा का पूरा सिलेबस क्या करने वाले हैं, रिवीजन करने वाले हैं, वो भी बिल्कुल हम बात कर लेते हैं शानदार तरीके से। अगला क्वेश्चन आपको दे रखा है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का मुख्यालय कहां पर स्थित है?
अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मुख्यालय यानी क्रिकेट परिषद यानी हम बात कर लेते हैं आईसीसी के मुख्यालय की बात करें तो ये दुबई में। दुबई की बात कर लेते हैं तो आपको पता होगा यूएई में। कहाँ? यूएई का मतलब होता है संयुक्त, हम बात कर लेते हैं संयुक्त अरब अमीरात। क्या संयुक्त अरब अमीरात में है यानी दुबई में, ये सभी विद्यार्थियों को नोट कर लेना है। और लंदन की बात कर लेते हैं, यदि आपको क्वेश्चन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, लंदन आपको पता है इंग्लैंड की राजधानी है, तो इंग्लैंड का लोकप्रिय खेल की बात करें यानी इंग्लैंड हम बात कर लेते हैं क्रिकेट का जन्मदाता देश की बात करें तो वो कौन है? इंग्लैंड है यानी ब्रिटेन है। ये भी सभी विद्यार्थी नोट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन और बात कर लेते हैं। अड़तालीस नंबर आपके सामने आ चुका है, सर्वोच्च गैर सैनिक वीरता पुरस्कार कौन सा है? आपको ऐसा क्वेश्चन आए कि सर्वोच्च वीरता पुरस्कार कौन सा है यानी सर्वोच्च शौर्य पुरस्कार की बात करें तब तो आपको परमवीर चक्र करना पड़ता है, लेकिन मैंने कहा है गैर सैनिक, गैर सैनिक वीरता पुरस्कार की बात करें तो वो है अशोक चक्र। कौन सा भी अशोक चक्र है, ऑप्शन नंबर आपका डी राइट होगा, जो कि शांति के क्षेत्र में महत्वपूर्ण हम बात कर लेते हैं शौर्य और वीरता दिखाने के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार है। यह सभी विद्यार्थी नोट कर सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिर कह देता हूं गैर सैनिक वीरता पुरस्कार की बात की है, मैंने सैनिक वीरता पुरस्कार की बात नहीं की है, मैंने लिखा है गैर सैनिक वीरता पुरस्कार, और ये पेपर में पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार है, तो सभी विद्यार्थी नोट कीजिएगा। भारत का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार की बात करें तब आपको परमवीर चक्र करना पड़ता है, और गैर सैनिक की बात करें तब आपको अशोक चक्र करना पड़ेगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन और बात कर लेते हैं। उनचास नंबर आपके सामने आ चुका है, प्रसिद्ध कामाख्या देवी मंदिर की बात कर लेते हैं किस राज्य में? प्रसिद्ध कामाख्या देवी मंदिर की बात करें तो गुवाहाटी में। कहाँ है? गुवाहाटी में, जो कि असम में। बिल्कुल जो ऑप्शन नंबर किसकी तरफ जा रहे? डी की तरफ जा रहे, उन विद्यार्थियों का जवाब सही है। चलिए दोस्तों आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन और बात कर लेते हैं। पचास नंबर आपके सामने, राजस्थान के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? तो राजस्थान में वर्तमान मुख्यमंत्री की बात करें तो सबको पता है अशोक गहलोत है। कौन है? अशोक गहलोत है वर्तमान मुख्यमंत्री की बात करें तो ये थी दोस्तों आज की क्लास। जल्दी से सभी विद्यार्थी कमेंट करके बताएगा आज की क्लास में आपके कितने क्वेश्चन राइट हुए। और हम बात करें तो उप मुख्यमंत्री की बात करें तो सचिन पायलट है, उप मुख्यमंत्री की बात करें तो सचिन पायलट है। ये थी दोस्तों आज की क्लास। जल्दी से सभी विद्यार्थी अपना अपना स्कोर कमेंट करके बता दो ताकि हमें भी पता चल पाए आपके कितने क्वेश्चन राइट हुए। और जो भी विद्यार्थी अपनी बेहतरीन यानी हमारी ई बुक जो Topic Wise Ebook है जिसके माध्यम से आप पूरा का पूरा मैटर आर्मी का टॉपिक वाइज पढ़ना चाहते हो तो इस ई बुक का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन दे दिया, जिसमें जीके जीएस मैथमेटिक्स सब कुछ आपको दे रखा है। या फिर हमारे नंबर पे मैसेज करोगे तो आपको ई बुक के ऑनलाइन सेंटर का आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं। तो हमारे नंबर भी आप नोट कर सकते हैं, नब्बे सत्तावन सोलह सत्तर सत्ताईस, इस पर मैसेज कर देना, या फिर आपको लिंक डिस्क्रिप्शन दे रखा है। जिन्होंने पहले से हमारी ये Topic Wise Ebook नहीं ले रखी है जरूर लीजिएगा और अपनी तैयारी को बेहतरीन कीजिएगा। चलिए दोस्तों ये थी आज की क्लास, उम्मीद करता हूँ सभी विद्यार्थियों को पसंद जरूर आई है। एक मोटिवेशन कमेंट करके जरूर जाइएगा ताकि हमें भी मोटिवेट मिले और आपके लिए बेहतरीन हम कंटेंट प्रोवाइड करने की कोशिश करें, क्योंकि हम आपको विद्यार्थियों को मोटिवेट करते रहते हैं, आपको बेहतरीन तैयारी करवाते रहते हैं ताकि आप बिल्कुल भी विचलित न हो और अपनी तैयारी को बेहतरीन करते रहे। चलिए दोस्तों आज के सेशन को मैं यही समाप्त करता हूं। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।